रह्मान ररहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेह्बान नहायत रहें वाला है तो प्यारे बच्चों, हम पोएम की कॉंप्रिहेंशन करें हैं, आज हम करेंगे काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स most nouns have singular and plural forms, they are countable nouns, यानि उन्हें गिंती किया जा सकता है, जैसे one letter or two letters, there is a letter on the table for you singular, there are letters on the table for you plural, you can use a slash n with singular countable nouns, जैसे it is raining, so I need an umbrella, I made a mistake, this is a job for superman, यानि आप एं या या यूज कर सकते हैं, there are, लेकिन countable, plural के लिए आप अलोन यूज करते हैं, for example, there are clouds in the sky today, there are bees making honey, we eat apples for breakfast, so we use a for singular nouns and when noun begins with a consonant and when plural nouns begin with vowel or when words used with h, consonant h, when a countable noun is singular, we must use a word like a, the, my, this, I want an orange, where is my bottle, तो हमें, I want an orange, oh wow, so we used an, for orange, where is my box, यानि के मुझे मेरा बॉक्स का हैं, मुझे माई जरूर इस्तमाल करना है, और I live in this house, मैं इस घर में रहता हूं, तो हम इनके लिए, दिस इस माई टेबल, यह मेरा टेबल है, दिस इस टेबल की कोई सेंस नहीं बन दी, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, अकाउं टेबल नाउन is plural, we can use it alone, अगर एक काउं टेबल नाउन को हम alone यूज़ कर सकते हैं, जैसे, I want oranges, और doors are closed, इसमें हमने कोई आर्टिकल नहीं लग आया है, अब आपके सामने ये example है, nouns की, use of a, r, n, ठीक है, आब विडियो को यहां पे stop करें और देखें कि इसके साथ कौन सा article use होता है, a, of, n, a bus, a teacher, an uncle, a woman, an envelope, and an insect, uncountable nouns वो होते हैं, जिनको गिना नहीं जा सकता, जैसे, butter, milk, और furniture, do you have any chocolate, the milk is sour, let's make cheese, rice is only edible when it has been cooked, यान, uncountable nouns, treated as a singular, जैसे, milk को, milks नहीं कर सकते हैं, water को, waters, अगर अपने आपको अमीर में महसूस करना चाहते हो, तो अल्ला की दिन ये उन नेमतों को गिनों, जो दोलत नहीं खरीच सकती, अल्ला ने हमें आँखें दिये हैं, हाथ पों दिये हैं, हम लाखों प्यावी कोई दे तो अपना कोई, उस किसी को नहीं देते, उन कामों का शमार मत करो, जो तुम करते हो, बलके वो काम करो, जो बामकसद हो, अल्ला को जानना, अल्ला की किताब को तर्जमें से पढ़ना, اللہ نے مجھے किन चीज़ का है काम दिये पिर उन कामों को अल्ला के नबी ने कैसे किए एक सुननत को जिन्दा करने का स्वाब 100 शेहीदों के बारे में जितना मिलता है सच बोलना सचा रास्ता सीधा रास्ता सिर्फ एक ही रास्ता होता है कोई चीज याद नहीं रखनी पड़ती स्माइल मुस्कुराना भी सद्का है अपने चेरे को हमेशा मुस्कुरार से सजाए रखो दौा मांगो हमारी हर चीज हमें अल्ला अता करता है हम जितना मांगेंगे उसे पसंद है कि हम उसे दौा मांगे किसी को नुकसान ना पहुँचाओ अपनी नियत भी ना रखो ख्यालों में सोचों में किसी को भी नुकसान ना पहुँचाओ जो भी कर सकते हो जो अल्ला ने नेमतें दिया उन्हें इस्तमाल करना शुरू करो आज से ही अगर पहले नहीं की शूगर इस एक्सपेंसिवटी नहीं कीम्ती है गैस इस चीप गैस और शूगर दोनों ऐसी चीज़े हैं जो अनकाउंटेबल गिनी नहीं जा सकती इनके साथ वो यूजिली से असम्टिंग आफ अपीस आफ केक, अग्लास आफ वाटर, अग्रीन आफ सेंग और हम इनके साथ some or any इस्तेमाल करते हैं प्लीज गिव मी सम वाटर, दो यू है अनी सौल तो इसमें जो है, some positive statements के साथ आता है और any जो है, वो negative statements के साथ आता है We use a little or much with uncountable nouns जैसे, I have little happiness in my life I have got much practice to do I am in charge of how I feel and today I choose happiness So happiness is a choice and there are simple rules to be happy Tell nouns is countable or uncountable यह आपके सामने nouns नहीं इनके आगे वीडियो यहाँ पे स्टॉप करें जो uncountable हैं, उनके सामने un लिखें जो countable हैं, उनके साथ c लिखें तो हमें पता चलता है कि juice, sugar, fruit और currency uncountable है और bet और cup countable हैं तो कुछ चीज़ें पैसे से नहीं खरीदी जा सकती हैं जैसे यादें, अच्छी यादें रखें, अच्छे खलाफ बनाएं और ध्यानतदारी का रस्ता इत्यार करें अमीद है आपको आज का सबक पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें